चाहत और मजबूरी अचल जी, इन दोनों में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है जो बात ये कह रहे हैं।
जी।
भाई ट्रम्प की चाहत है कि अमेरिका फर्स्ट, लेकिन मजबूरी ये है कि उनके पास इतने तादाद में वो आ, लेवल नहीं है जो हमारे यहाँ का लेवल है। H1B visa इसीलिए वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
जी। अभी थोड़े दिन पहले ही प्रेसिडेंट ट्रंप खुद मिले हैं बड़ी बड़ी कंपनियों से जो IT में है और नाडेला और ये सब उनके चीफ एग्जीक्यूटिव वगैरह से बात करी है उन्होंने और उन्होंने भी उनको यही बात समझाने की कोशिश करी है कि जितना high-tech और जितने हाईली competent competent लोग बाहर से हमें मिल रहे हैं उतने अभी अमेरिका में है नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
और उन्होंने जाते जाते जो एक बड़ा पॉजिटिव सा सिग्नल भी दिया है ट्रंप ने कि हाँ जैसे उन्हें इस बात के बारे में बात समझ में आ रही है।
हम्म
लॉन्ग टर्म उनका विजन हो सकता है कि भाई over a period of time मैं इनको रिप्लेस करके अमेरिकन के साथ करूँ तो बट वो एक लंबी बात है। उसके लिए उन्हें अपनी human resources तैयार करनी पड़ेंगी। उसमें तैयार करने के लिए उनके पास है प्रबंध या नहीं है वो एक स्पेकुलेशन है।
दूसरा इशू हो जाता है, ठीक है।
It's a matter of speculation. आज उनकी ज़रूरत है वो ज़रूरत हम पूरी कर सकते हैं। अब चूंकि ये उनका एक इंटरनल मामला है और जिसको वो रिव्यू कर रहे हैं और चूंकि उन्होंने अपनी इसको एक इलेक्शन कैंपेन में एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाया था तो मुझे लगता है कि हम उसको थोड़ा सा सॉफ्ट पेडल कर रहे हैं।
हम्म
हमें सिर्फ देखिए ट्रम्प की आप जो उनकी करेक्टरिस्टिक वो है उनकी जो एक एक पर्सनालिटी है उसको समझ, समझने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म
अगर हम उन्हें कहेंगे कि नहीं आ, हम सुपीरियर हैं हमें आप visa देखने आपको देना ही पड़ेगा तो वो नहीं मानने वाले हैं। आपको कहीं ना कहीं ये समझाना है कि ये आपके भी हित में है सिर्फ हाँ ये सिर्फ हमारे हम नहीं वो जो है फैक्ट है कि भाई देखिए ये आपकी अमेरिकन इकोनॉमी की इकोनॉमी के लिए भी ठीक है हमारे लिए भी ठीक है ये वो एरिया है जहाँ हम एक दूसरे को सप्लीमेंट करते हैं।
थोड़ा चालाकी के साथ हमें काम करना होगा। अचल जी आप ये कह रहे हैं। हम्म सर वो विन विन वाली बात, रोबिंदर आप इस बात से अग्री करते हैं?
हाँ विद विद उन्हें उन्हें समझ में आना उनको समझ में आनी चाहिए।
हम्म आप इस बात से अग्री करते हैं?
हाँ।
I agree, पर इसमें मैं आपको दो तीन स्पेसिफिक बातें I can share. Of course ये सारा एच वन visa का जो रिफॉर्म होगा, ये एक टोटल immigration रिफॉर्म और immigration के अंदर एच वन एक कैटेगरी हो जाता है, बट ऑलरेडी कुछ चीज़ें हो रही हैं जिनके चलते I mean हमारे IT companies, IT professionals को इम्पैक्ट होगा। पहली बात ये हो रहा है, वहाँ पे एक minimum wage को इंक्रीज करा जा रहा है कि कम से कम इतनी वेज होनी चाहिए। कुछ बिल्स इंट्रोड्यूस, बिल्स तो नहीं, प्रपोजल्स इंट्रोड्यूस हैं, कम से कम एक लाख बीस हज़ार डॉलर की सैलरी होनी चाहिए जो एच वन पर आए, उससे कम के सैलरी वाले को अमेरिका नहीं एच वन देगा। That means you want more experience people, you don't want fresh engineers. एक लाख बीस हज़ार डॉलर नहीं होता, एक लाख डॉलर होगा, एक लाख डॉलर नहीं तो सत्तर अस्सी हज़ार, एक ऐसा मिनिमम बार आएगा।
हम्म
दूसरी बात, जब आप एच वन visa में होते हैं पहले ये होता था कि आपकी स्पाउस या पार्टनर, हस्बैंड या वाइफ जो भी, जो आपका स्पाउस है वो नौकरी नहीं कर सकता था अमेरिका में। तो एच वन का जो प्रोफेशनल होता है वो नौकरी करता है, उसको तनख्वाह मिलती है, पर जो उसका पार्टनर था वो नौकरी नहीं कर सकता, वाइफ या हस्बैंड।
हम्म हम्म हम्म
चार पाँच साल पहले काफ़ी टाइम से वहाँ पे डिमांड चल रही थी हमारे इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी की कि you know wives या हस्बैंड्स हैं घर में बैठे, they are productive professionals but नौकरी नहीं कर सकते। तो चार साल पहले दे वर अलाउड कि the spouses can also work.
हम्म sir हाँ।
अभी दो महीने पहले ट्रंप ने वो रोक दिया है, तो spouses of H one visa people can not work. So ये बड़े क्लियर कट इंपैक्ट आ रहे हैं।